नमस्ते बच्चों, BK PRAVIN DESALE चैनल में आपका स्वागत है। इस चैनल पे पाँचवीं कक्षा से दसवीं कक्षा तक सब सब्जेक्ट के वीडियो अपलोड कर रहे हैं, तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करें। कक्षा पाँचवीं, विषय हिंदी सुलभ भारती, पाठ क्रमांक दस, गडाधन। सुंदरपुर गांव में रामदीन नामक किसान रहता था। उसके चार बेटे थे। रामदीन स्वयं तो बहुत परिश्रमी था। स्वयं यानी खुद, परिश्रमी यानी मेहनती, पर उसके चारों बेटे बड़े आलसी थे। हर समय इधर उधर बैठकर गप्पे मारा करते थे। रामदीन उनके इस अलड़पन से परेशान था। उसे हमेशा बेटों के भविष्य की चिंता सताया करती। बच्चों, यह प्रश्न परीक्षा में पूछा जा सकता है, रामदीन परेशान क्यों था? रामदीन के चारों बेटे बहुत आलसी और अलड़ थे। वे हर समय इधर उधर बैठकर गप्पे मारा करते थे। इसलिए रामदीन अपने बेटों के भविष्य को सोचकर परेशान था। वह दिन रात यही सोचा करता कि बेटे अपना पेट कैसे पालेंगे। एक रात वह इन्हीं विचारों में खोया था। तभी उसकी पत्नी ने झिझकते हुए उसे उपाय सुझाया। उपाय यानी तरीका। उपाय सुनकर वह कुछ देर सोचता रहा, फिर एकाएक खुशी से उछल पड़ा। खुशी से उछल पड़ा यानी बहुत खुश होना। अगली सुबह रामदीन ने अपने चारों बेटों को बुलाकर कहा, मैं और तुम्हारी माँ अब बूढ़े हो चुके हैं। हम दूर तीर्थ यात्रा पर जा रहे हैं। मैंने खेत में धन गाड़कर छिपा रखा है। यदि कोई जरूरत पड़े तो उसे निकालकर उपयोग कर लेना। बच्चों, तीर्थ यात्रा पर जाते समय रामदीन ने बेटों से क्या कहा? तीर्थ यात्रा पर जाते समय रामदीन ने बेटों से कहा कि मैंने खेत में धन गाड़कर छिपा रखा है, यदि कोई जरूरत पड़े तो उसे निकालकर उपयोग कर लेना। गड़े हुए धन की बात सुनकर बेटे खुश हो गए और उन्होंने अपने पिताजी को खुशी खुशी तीर्थ यात्रा पर जाने के लिए कह दिया। वे मन ही मन खुश हो गए कि अब कुछ दिनों तक पिताजी का बंधन भी उन पर नहीं होगा।
बच्चों, इस चित्र में रामदीन और उनकी पत्नी अपने चारों बेटों को बुलाकर समझाते हैं, हम तीर्थ यात्रा पर जा रहे हैं, खेत में धन गाड़कर छिपा रखा है, यदि कोई जरूरत पड़े तो उसे निकालकर उपयोग कर लेना। रामदीन के जाने के बाद कुछ दिनों तक तो सब कुछ सामान्य चलता रहा, पर उसके बाद पास का धन और घर का धान्य समाप्त होने लगा। अब चारों भाइयों को चिंता हुई। उन्हें अपनी पिताजी की कई बात याद आ गई कि जरूरत पड़ने पर खेत में गड़ा धन निकाल लेना। बच्चों, चारों भाइयों को पिता की कौन सी बात याद आई? चारों भाइयों को पिता की खेत में गड़ा धन निकाल लेने की बात याद आ गई। उन्होंने रात के समय खेत में खुदाई का काम आरंभ किया। वे दो तीन रातें खेत को खोदते रहे, पर कहीं भी उन्हें गड़ा हुआ धन नहीं मिला। रात भर के परिश्रम से वे बहुत थक गए थे। जब सुबह बहुत निराश और हताश होकर वे चारों अपने घर लौट रहे थे, निराश और हताश यानी दुखी, तभी रामदीन के परम मित्र हरिनाथ ने पूछा, तुम सब थके हुए क्यों हो? कारण जानने के बाद हरिनाथ ने उन चारों को सलाह देते हुए कहा, तुम लोगों ने खेत तो खोद ही लिया है, अब उसमें बीज बो दो। चारों भाइयों के उदास चेहरों पर खुशी की लहर दौड़ गई। खुशी की लहर दौड़ गई यानी बहुत खुश होना। उन्होंने हरिनाथ के कहे अनुसार ही किया। खेत में नन्हे नन्हे अंकुर निकल आए। उन चारों के मन में उत्साह जाग गया। बच्चों, चारों भाइयों के मन में उत्साह कब जागा? हरिनाथ की बात मानकर चारों भाइयों ने खेत में बीज तो बो दिए। कुछ समय बाद उनमें से अंकुर निकल आए। उन्हें देखकर चारों भाइयों के मन में उत्साह जागा। वे निराई गुड़ाई करने लगे। निराई यानी निरर्थक घास फूस खोदकर निकालना, गुड़ाई यानी मिट्टी खोदकर भुरभुरी करना। फसल बहुत अच्छी हुई। हरिनाथ काका को धन्यवाद देकर वे फसल को बाजार में बेचने के लिए ले जाने की तैयारी में जुट गए। उसी समय तीर्थ यात्रा से रामदीन और उसकी पत्नी लौट आए। माता पिता के आते ही बेटों ने उनके चरण स्पर्श किए। चरण स्पर्श किए यानी आदर से पैर छूना।
गाड़ी में लदे अनाज के बोरे देखकर रामदीन ने कहा, अब तुम्हें खेत में गड़े धन का राज समझ में आ गया होगा। राज यानी रहस्य। चारों ने सिर हिलाकर स्वीकार किया और कहा, हाँ पिताजी, अब हम यह भी समझ गए हैं कि जीवन में परिश्रम के बिना कुछ भी संभव नहीं है। परिश्रम से ही धन कमाया जा सकता है। बच्चों, गड़ाधन इस पाठ से हमें यह सीख मिलती है कि जीवन में परिश्रम का बड़ा महत्व है। परिश्रम के बिना कुछ भी पाया नहीं जा सकता, इसलिए परिश्रम करने से कभी जी नहीं चुराना चाहिए। परिश्रम के बिना दुनिया में किसी को कुछ नहीं मिलता। बच्चों, आज हमारा गड़ाधन यह पाठ पूरा हुआ। इस पाठ को आप दो बार पढ़ो। अगली वीडियो में हम अगले पाठ का अध्ययन करेंगे। Thank you.